हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं हूं आपकी दोस्त नीलम और आज मैं बनाने जा रही हूं उड़द और अरहर और चने की दाल की रेसिपी, जो कि मैं बनाऊंगी इसकी क्या कहते हैं उसको, झोर। हमारे यहाँ तो झोर बोलते हैं, वैसे यहाँ पे उसे कढ़ी बोलते हैं, पर हमारे यहाँ इसे झोर बोलते हैं। तो इसे मैंने रात को भिगो के रख लिया था। अब मैं इसे मिक्सी में डाल के अच्छे से पीसूँगी। हालांकि आप सिलबट्टे पे भी पीस सकते हैं, मेरे पास भी सिलबट्टा है, लेकिन बहुत टाइम लेता है वो पीसने में, तो इसलिए मिक्सी इजी हो जाती है। मैं इसे मिक्सी से अच्छा बारीक सा पीस लूँगी। उसके बाद इसका जब एक पेस्ट बन जाएगा, अभी देखो इसका पेस्ट नहीं बना है सही से, इसे घुमाना पड़ता है बीच बीच में मिक्सी को, आ, क्या कहते हैं, इस दाल को चम्मच से घुमा लो और फिर दोबारा से पीसो। और अगर फिर भी नहीं पिस रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लो तो ये जल्दी से पिस जाएगा। मुझे थोड़ा टाइम लग रहा है क्योंकि मैंने सोचा था पहले मैं इसे ऐसे ही पीस लूँ सूखे सूखे, पर ये पिसा नहीं रहा था, तो लास्ट में मेरे को पानी डालना पड़ा थोड़ा सा। ये मैं लेके जा रही हूँ पानी, और ये थोड़ा सा पानी मैंने ऐड कर दिया, बहुत ही कम ऐड करना है ताकि वो अच्छे से पिस जाए बस। और ये मैंने फिर से इसको चला दिया है अच्छे से। अब मैं इसका ढक्कन बंद करके और दोबारा से मिक्सी को चला दूँगी तो एक अच्छा पेस्ट ये बन जाएगा। और ये पेस्ट इसका बन के तैयार है, आप देख सकते हैं कितना प्यारा पेस्ट बना है इसका। और सच बताऊं तो ये दाल ना देख के बहुत अच्छा लग रहा था। जो उड़द की दाल है वो बहुत प्यारी लगती है, वैसे तो उसमें छिलके वाली थी, लेकिन मैंने उसे रात को भिगोया था और फिर अच्छे से मसल के धुला था तो सारा छिलका उसका निकल गया था। आप देख सकते हैं बिल्कुल क्लीन बना है पेस्ट। और मैं अदरक काट के इसी मिक्सी में डाल रही हूँ और उसके बाद लहसुन मैंने छिला नहीं है, वैसे ही धो के रख लिया है। और एक प्याज और चार पांच मिर्ची, जितना आपको तीखा चाहिए आप उतना डाल सकते हैं। इन सबको दरदरा पेस्ट बनाऊंगी, बहुत बारीक पेस्ट नहीं चाहिए आपको, क्योंकि हम बना रहे हैं यहाँ पे झोर। गांव में भी दरदरा मसाला ही पीसते हैं, मैं भी वहाँ पे बनाती थी, तो मैंने सोचा आज वहाँ की फेवरेट डिश यहाँ बनाती हूँ। और ये देखो मैंने मिक्सी रगा पे जो है ऑन कर दिया है। और इसका ये चूँकि मेरे मिक्सी का जो ये बटन है वो खींचने पे निकल जाता, थोड़ा सा डिफ़िकल्टी मेरे लिए होती है, लेकिन कोई बात नहीं, ये हो जाता। और इसकी जो झाग है ना बाई गॉड, जब पीसने के बाद इसका ढक्कन खोलो तो आँखों में लगने लगता है और खांसी भी आने लगती है, पर कोई बात नहीं, ये भी मेरा पिस चुका है और इसे मैंने दरदरा ही पीसा है। और अब हम चलते हैं अगला प्रोसेस जो कि हमारा कढ़ाई वाला है। और ये कढ़ाई हमने रख दी है। कढ़ाई जैसे ही गर्म हो जाएगी मैं इसमें रिफाइंड ऑयल डालूंगी। सरसों का तेल भी आप यूज़ कर सकते हैं।
फ़िलहाल मैं रिफाइंड ऑयल यूज़ कर रही हूँ और इसमें मैं चावल डाल देती हूँ। क्योंकि चावल के साथ झोर खाने में अच्छा लगता है तो चावल और झोर खाएँगे, चाहे आप रोटी स्किप कर सकते हैं, पर मैं बाद में रोटी भी बनाऊँगी क्योंकि दो तीन रोटी हस्बैंड को चाहिए ही चाहिए तो उनके लिए थोड़ा आटा तो लगाना ही पड़ता है। और मेरा तेल गरम हो चुका है, मैं इसमें डाल रही हूँ जो है क्या कहते हैं इसको मेथी दाना। आप मेथी दाने के साथ आप डाल सकते हैं इसमें कड़ी पत्ता और उसके साथ ही आप इसमें तेज पत्ता भी डाल सकते हैं। और जैसे ही वो थोड़ा भुन जाए, आप इसमें जो पिसे मसाले हैं दरदरे से लहसुन, प्याज, अदरक, इन सब का पेस्ट आप डाल दीजिए और इसको अच्छे से भुन लीजिए। और ये मैंने डाल दिया है और जो है इसको मैं बहुत अच्छे से भुनूँगी। जब ये भुन जाएगा अच्छे से तब मैं इसमें मसाला मिक्स करूँगी। और ये देखिए आप कुछ रेड रेड सा दिखाई देने लगा है इसका जो कलर है। आपको भी ऐसे ही भुनना है। कलर मतलब अच्छे से ब्राउन सा होने लगे तो आप इसमें मसाले डाल दीजिए। मैंने देखो डाल दिया है मसाला। मसाला मैं पहले ही कटोरी में निकाल के रख लेती हूँ उसमें पानी डाल के, ताकि मुझे डालने में आसानी हो, चम्मच चम्मच करके ना डालना पड़े। और ये देखो मसाला डालने के बाद आप इसका कलर देख रहे हैं कितना प्यारा निखर के आया है। जो मसाले में हल्दी होती है वो बहुत कमाल की होती है। और ये मैंने जो पिसा था उसको घोल लिया है अच्छे से, उसका पेस्ट बना के अलग रख लिया है। जैसे ही मसाला ऑयल छोड़ेगा मैं इसमें वो पेस्ट डाल दूँगी। जब ये, लेकिन उससे पहले ये मसाला बहुत अच्छे से पकना चाहिए। इस मसाले को कच्चा नहीं छोड़ सकते, क्योंकि जब इसमें हम दाल का पेस्ट डाल देंगे ना तो क्या होगा, ये मसाला पकेगा नहीं। इसीलिए इस मसाले को पकाना बहुत ज़रूरी है। और आप देख सकते हैं मैंने लहसुन वहसुन बिना छिले ही डाला था, फिर भी आप देख रहे हैं कितना प्यारा है। और खाने में एक बात बताऊँ, कभी भी आप यूज़ करना बिना छिले लहसुन अगर डालते हो तो आपको उसका जो टेस्ट होता है बहुत अच्छा आता है। लहसुन का जो दोनों किनारे के सिरे होते हैं उसको काट दीजिए और अच्छे से उसको धो लीजिए और वैसे ही यूज़ करिए, बहुत अच्छा उसका टेस्ट आता है। और ये मैंने दाल का पेस्ट डाल दिया है क्योंकि वो ऑयल निकलने लगा था, आप देख सकते हैं। अगर मसाला तेल छोड़ने लगता है तो फिर तेल ऐसे ऊपर तैरता है। और मेरा मसाला बिल्कुल पक चुका था, इसके बाद ही मैंने डाला है। और आप इसमें अपने क्वांटिटी के हिसाब से पानी ऐड कर सकते हैं। हम दो जने हैं तो मैं अपने हिसाब से पानी ऐड करूँगी क्योंकि बहुत ज़्यादा मुझे नहीं बनाना है। और इसका जो पेस्ट होता है ना, वो आप बारीक ही रखें क्योंकि जब ये पकता है तो गाढ़ा होता है। और इसमें कुछ खट्टा वट्टा मत डालिए, जैसे आप कढ़ी में डालते हैं, बिल्कुल मत डालिए, ये ऐसे ही अच्छा लगता है। और ये देखो कितना प्यारा कलर आ रहा है, ये ऑलमोस्ट पक चुका है। पकने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है क्योंकि आपने मसाला तो पका ही रखा था, बस दाल दाल पकनी होती है। जैसे ही दाल पक जाती है मैं इसमें लगाऊंगी हींग का तड़का, क्योंकि ये उड़द दाल है और इसके साथ ही अरहर और इसके साथ ही चना दाल है, तो कई लोगों को थोड़ा परेशानी हो।
बनाइए आप भी अपने घरों में और एक बार ट्राई ज़रूर करिए और जब ट्राई करिएगा तो प्लीज़ मुझे उसका टेस्ट बताइएगा कि कैसे लगा आपको। डेफ़िनेटली आपको उसका टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा और हींग लगाना मत भूलिएगा क्योंकि कई लोगों को एसिडिटी की प्रॉब्लम होती है तो उड़द दाल से एसिडिटी ज़्यादा बनती है और अगर आप हींग लगा देते हैं तो एसिडिटी की प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी और वैसे इसका स्वाद भी बढ़ जाएगा। उम्मीद करती हूँ हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी। अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Take care, bye bye.